गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं HOR और GBM के दरमियान में जो Bengal inter district T twenty series के जो ये मुकाबला होने वाला है। इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से मैं जानकारी देने वाला हूं। आपको बताएंगे कि HOR के क्या प्लेइंग 11 रहने वाले हैं आज के मैच का, और कौन से खिलाड़ी का टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिजल्ट क्या रहा है अपने करियर में दोस्तों, कौन से बॉलर कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी कर सकते हैं इस मैच में, कैप्टेंसी के लिए किसको लेना सही रहेगा, वाइस कैप्टेंसी के लिए किसे आप ट्राई कर सकते हैं, सारा इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। बस आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है, ताकि इस वीडियो के अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है इस मैच से रिलेटेड आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन दोस्तों अगर इस मैच का अगर फाइनल टीम पाना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को आप लोग को ज्वाइन कर लेना चाहिए। अगर इस मैच का फाइनल टीम के साथ साथ प्लेइंग 11 लाइनअप के बाद और टॉस का भी अपडेट लेना चाहते हैं दोस्तों तो आप लोग को हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना चाहिए। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको शेयर कर दिया गया है, तो आप लोग क्लिक करके आसानी से हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए मैच के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये जो मैच है बंगाल क्रिकेट अकेडमी में मुकाबला होगा, जैसे कि सारे मैचेस इसी ग्राउंड पे हो रहे हैं। और यहाँ का अगर आप पिच देखते हैं तो दोस्तों पहले स्टार्टिंग में अगर आप देखोगे तो बैटिंग बैटिंग को मतलब थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट मिल रहा था, लेकिन कुछ टाइम से देखोगे तो यहाँ पे बॉलिंग फ्रेंडली हुआ है दोस्तों, बॉलर्स को काफ़ी बढ़िया सपोर्ट दिखने को मिल रहा है। देखो HOR के जो टीम है ना, यहाँ विकेट कीपिंग में दो खिलाड़ी खेलते हुए नजर आ सकते हैं। पहला दीपक प्रसाद जो कि नौ मैचेस खेले हैं और 946 रन स्कोर कराया दोस्तों। बाकी अगर आप देखते हैं विद्युत के बारे में तो इन्होंने 47 मैचेस खेले, 701 रन स्कोर कराया है। ऐसे अगर आप देखोगे तो इनका स्ट्राइक रेट काफ़ी बेहतरीन रहेगा दीपक प्रसाद का। टी ट्वेंटी रिकॉर्ड में देखोगे तो HOR की टीम की तरफ से बहुत ही बढ़िया और बहुत ही शानदार खिलाड़ी हैं। बाकी बैटिंग की बात करते हैं तो सचिन कुमार यादव खेलते हुए नजर आएंगे जो कि 34 मैचेस खेले, हज़ार से ग्यारह सौ से भी ज़्यादा स्कोर है इनके नाम दोस्तों, और एक विकेट निकालें। देखो बॉलिंग नहीं करेंगे, ये चीज़ आप थोड़ा ध्यान रखना, आपको एज ए बैट्समैन लेना होगा। बाकी अगर आप देखते हैं बाशु के बारे में तो 60 मैचेस खेले हैं, 1500 प्लस रन स्कोर करा, ग्यारह विकेट निकाले। मे भी इस मैच में एक से दो बार ये बॉलिंग डाले। बाकी अगर देखोगे तो टॉप पे बल्लेबाजी करेंगे। और वहीं अगर पोरेल की बात करते हैं दोस्तों तो 59 मैचेस खेले हैं, इकतीस सौ प्लस रन स्कोर करा है और 10 विकेट निकाले भी है। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के मामले में भी ये बहुत अच्छे प्लेयर हैं। अगर इस मैच में खेलते हैं तो हम लोग जरूर ट्राई करेंगे, इनका सिलेक्शन जाके चेक कर लो, बहुत कम है दोस्तों, और हम लोग जरूर ट्राई करेंगे अगर खेलते हैं तो। यहाँ पे ये जो बैटिंग सेक्शन में अगर आप HOR के खिलाड़ियों को देखोगे तो ये बहुत ही मजबूत टीम है, याद रखना, बहुत ज़्यादा चांस है कि ये टीम ये मुकाबला जीतेगा। बाकी ऑलराउंडर की बात करते हैं, अर्नब नंदनी खेलते हुए नजर आएंगे दोस्तों, ये अस्सी मैचेस खेले हैं, सोलह सौ प्लस रन स्कोर करा है और एक सौ अड़तीस विकेट भी निकाले हैं। मतलब कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के मामले में देखा जाए तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन रहेगा आपके लिए। दास की बात करते हैं, ट्वेंटी वन मैचेस खेले हैं, तीन सौ छियासठ रन स्कोर करा है, एक विकेट निकाले हैं। माल की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे अभिजीत माल के बारे में दोस्तों, यहाँ पे फिफ्टी थ्री मैचेस खेले, सत्रह सौ प्लस रन स्कोर करा है, चवालीस विकेट भी निकाले हैं। ये तीनों आपके टीम में होना काफ़ी ज़्यादा जरूरी है।
इस टीम के तरफ से। याद रखना यहाँ पे इस टीम से आपको मैक्सिमम खिलाड़ियों को लेना है दोस्तों, जिसमें ये यहाँ पे छः खिलाड़ी फिक्स हो गया। और बाकी बॉलिंग की बात करते हैं तो 52 मैचेस खेले हैं जिसमें यहाँ पे देख सकते हैं पे रविकांत सिंह ने और 86 विकेट निकाले भी हैं। बॉलिंग बहुत ही शानदार करेंगे, चार ओवर तक बॉलिंग करते हुए दिखेंगे आपको। बाकी अगर आप देखें शोमिया के बारे में सात मैच खेले, 95 रन स्कोर करते बारह विकेट निकाले हैं। दुर्गेश जो कि 51 मैचेस खेले हैं और पचपन विकेट भी निकाले हैं। तो ये दोनों बॉलर भी एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे आपके लिए। तो ये चीज़ याद रखना दोस्तों, ये टीम जीतने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा है, तो इस टीम से आपको ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ियों को लेना भी होगा। बाकी GBM के टीम की तरफ से अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे विकेट कीपर में मोहम्मद खेलते हुए नजर आएंगे, सेवनटीन मैचेस खेले हैं, एक सौ बारह रन स्कोर करा है। जैसे कि मैं आपको कहा था विकेट कीपर में आपको ज़्यादा कुछ सोचना नहीं है, आप इनके साथ जाना है दीपक प्रसाद के साथ या फिर विद्युत को भी आप ले सकते हैं, दोनों में से जो खेलेगा। बाकी यहाँ पे इस टीम के इस खिलाड़ी का कुछ खास रिजल्ट है नहीं। बैटिंग की बात करते हैं, मोहम्मद फिराज मोहम्मद फिरोज हसन खेलते हुए नजर आएंगे जो कि बाईस मैचेस खेले हैं, निन्यानबे रन स्कोर करा, इकतीस विकेट निकाले। ये जो खिलाड़ी ना बैटिंग बैटिंग सेक्शन में नजर आएंगे, लेकिन बॉलिंग से इनका करियर रिजल्ट काफ़ी शानदार है, तो मैं भी इस मैच में बॉलिंग कराइए। बाकी ये नए खिलाड़ी को भी स्टेट्स मौजूद नहीं है। राजदीप चौधरी की बात करते तीन मैच खेले, फिफ्टी सेवन रन स्कोर कराया, तीन विकेट निकाले हैं दोस्तों। बाकी इनका भी रिकॉर्ड उतना कुछ खास नहीं, यहाँ पे इनको भी ड्रॉप करेंगे मनास रॉय चौधरी को। नए खिलाड़ी है इस मैच ये जो पहला मुकाबला खेलते हुए दिखेंगे आज। बाकी ऑलराउंडर की बात करते हैं तो मंडल खेलते हुए नजर आएंगे जो कि चार मैच में एक रन बनाए दोस्तों और चार विकेट निकाले भी हैं। और यहाँ पे वरुण, इनका स्टेट्स कुछ खास मौजूद नहीं है दोस्तों। यहाँ पे घोष का भी स्टेट्स कुछ खास नहीं। बॉलिंग की बात करते हैं, इनका भी प्रदर्शन कुछ खास नहीं, ये नए खिलाड़ी हैं। देखो इस टीम की तरफ से ना अगर आप देखते हैं तो मैक्सिमम खिलाड़ी जो ऐसे हैं मिलेंगे जो आपको यहाँ पे अभी तक टी ट्वेंटी के ऐसा रिकॉर्ड नहीं है इन लोगों के नाम, तो थोड़ा सा सावधान रहना और याद रखना लाइनअप के बाद मैं बहुत कुछ जानकारी आपको टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। बाकी दत्ता का स्टेट्स जो कि तीन मैच खेले हैं, एक विकेट मात्र निकाले हैं। मिंटू दास ये भी नए खिलाड़ी है। बकुल दास खेलते हुए नजर आए जो कि तीन मैच खेले हैं, कोई विकेट इनके नाम नहीं है। तो आपको क्या करना है, इस टीम की तरफ से सात खिलाड़ी को ट्राई करना है। बाकी आप यहाँ पे चाहें तो थोड़ा आप चेंज कर सकते हैं इस टीम से, अगर आप चाहें तो चार खिलाड़ियों को भी अगर चाहें तो ले सकते हैं। मतलब सात चार का कॉम्बिनेशन आपको इस मैच में तैयार करना है। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको काफ़ी कुछ हेल्प किया होगा। बाकी चलिए हम लोग दोस्तों इसके बेसिस पे एक डेमो टीम की ओर आगे बढ़ते हैं, लेकिन याद रखना दोस्तों इस मैच का बहुत ज़्यादा अपडेट मैं टेलीग्राम ग्रुप में शेयर करूँगा। जिसने ज्वाइन नहीं करा है अभी ज्वाइन कर लो दोस्तों, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है। बाकी चलिए हम लोग एक डेमो टीम की ओर आगे बढ़ते हैं। शुरुआत करते हैं सबसे पहले विकेट कीपर से। यहाँ पे दोस्तों मैंने कहा था डी प्रसाद इंपॉर्टेंट है, आप इनको अपने टीम में ट्राई करेंगे दोस्तों, बहुत बढ़िया प्लेयर है। HOR के टीम की तरफ से टीम के टॉप पे बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। बैटिंग में से चार बैट्समैन को मैंने ट्राई करा है। एस कुमार ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बी पॉल को मैं टीम में ट्राई करूंगा, एस बासु। ये तीन खिलाड़ी बैटिंग सेक्शन से HOR के टीम की तरफ से मैंने आपको साफ कहा था दोस्तों स्टेट्स बताते वक्त कि तीनों के तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है।
फिरोज को लेते हुए चलेंगे GBM के टीम की तरफ से, ये भी बहुत अच्छा इनका स्टेट्स है। और ऑलराउंडर की बात करेंगे, तीन ऑलराउंडर को मैंने ट्राई करा है, जिसमें से ए नंदी बहुत ही बढ़िया है, एस दास को ट्राई करेंगे और यहाँ पे ए मॉडल को मैं ट्राई कर रहा हूँ। याद रखना स्टेट्स मैंने आपको दिखाया है क्लियर, अगर थोड़ा बहुत अपने हिसाब से चेंज करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप फ्री हैं दोस्तों, कर सकते हो। बॉलिंग की बात करेंगे, तीन बॉलर को मैंने ट्राई करा, आर सिंह हाई इंपॉर्टेंट है, एस दत्ता को मैंने ट्राई करा है, जो कि दोनों के दोनों कंप्लीट चार चार ओवर बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। और मैं एम शाह के साथ जा रहा हूँ दोस्तों, इनका भी स्टेट्स काफ़ी शानदार है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। बाकी कैप्टनसी के लिए जैसे कि मैंने आपको कहा था इनको ट्राई करेंगे, और वाइस कैप्टनसी के लिए टी ट्वेंटी फॉर्मेट में इन दोनों का रिकॉर्ड जिस प्रकार है ना, मतलब काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन रहेगा अगर ये दोनों खेलते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, आप भी ट्राई कर सकते हो। बाकी अभी क्या करना है, इस टीम को आप लोग सेव कर लो, लाइनअप का वेट करना, मैं फाइनल टीम शेयर कर दूंगा इस मैच का हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में और भी इसी प्रकार इन्फॉर्मेशन के साथ। शुक्रिया।